हेलो फ्रेंड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Techisrail पे। जैसा कि फ्रेंड आप लोग जान रहे हैं कि हमारे चैनल के ऊपर एक सीरीज चल रहा है जिसमें मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरह से आप लोग एक Pro Website क्रिएट कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं इस सीरीज में हर एक चीज़ को कवर करने वाला हूं। अगर दोस्तों आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहला पार्ट आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों हमने आपको बताया है कि होस्टिंग कहाँ से लेना है, थीम कहाँ से आपको सस्ते में मिल जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों आप लोग वहाँ पे वर्डप्रेस कैसे इंस्टॉल करेंगे, थीम कैसे इंस्टॉल करेंगे, कौन-कौन सा प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है। तो फाइनली फ्रेंड आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग किस तरह से इस साइट को कस्टमाइज़ करेंगे। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं डिजिटल इसराइल डॉट कॉम ये हमारा नया साइट है। इसके ऊपर हम कंप्लीट साइट क्रिएट करेंगे, इसका एसईओ करेंगे, इसको रैंक कराएंगे, इसके ऊपर ट्रैफिक ला के दिखाएंगे और साथ ही साथ दोस्तों आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी यहाँ पे मैं लाइव करवा के दिखाने वाला हूँ। अगर दोस्तों आप लोग कंप्लीटली सीखना चाहते हैं तो इस सीरीज के साथ बने रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हम आ चुके हैं अपने साइट के ऊपर और इसी साइट को अभी हम कस्टमाइज़ करेंगे। जैसा कि आप इसका डोमेन भी देख पा रहे हैं digital Israel dot com. Simply दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपको बता दिया था कि कहाँ से आपको थीम लेना है, कहाँ से होस्टिंग लेना है, थीम को कैसे इंस्टॉल करना है और कौन-कौन प्लगइन आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है और अपने साइट का कौन-कौन सेटिंग करना है, वो मैं आपको फर्स्ट पार्ट में ही बता दिया हूँ। अगर दोस्तों आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो मिल जाएगा, पहले आप उसे देख लें। सिंपली दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पे इस थीम को कस्टमाइज़ करूँगा। Step-by-Step मैं आपको अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा कि भाई आप लोग किस तरह से एक प्रोफेशनल website क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको अपने साइट के ऊपर कुछ पोस्ट पब्लिश करना होगा, उसके बाद ही दोस्तों आप लोग अपने साइट को कस्टमाइज़ कर पाएंगे। चलिए हम लोग फटाफट कुछ पोस्ट यहाँ पे पब्लिश कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं पोस्ट लिखा हुआ है, इसके ऊपर माउस लेके जाओगे, यहाँ पे दोस्तों आपको ऐड न्यू करना है। ठीक है, चलिए हम इसे न्यू टैब में यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड सबसे ऊपर में जो आपको यहाँ पे टाइटल देना है और यहाँ पे दोस्तों आपको अपना कंटेंट लिखना है। ठीक है, चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको क्या करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमने टाइटल लिख दिया है और यहाँ पे आपको पोस्ट टाइप करना है। अगर आप पहले से लिखे हुए हैं तो यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। हमारे पास पहले से लिखा हुआ है, चलिए हम यहाँ पे फटाफट पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको बताते हैं कि कैसे आपको अपने पोस्ट को कस्टमाइज करना है। ओके, तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमने अपना पोस्ट यहाँ पे लिख दिया है। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमने हेडिंग का भी इस्तेमाल किया है और यहाँ पे हमने कुछ अपने कीवर्ड को हाईलाइट भी किया है। इसी तरह से आपको यहाँ पे हाईलाइट करना है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आपको सेम टू सेम इसी तरह से लिखना है। कोई भी पोस्ट हो, किसी भी कैटेगरी में हो, अगर दोस्तों आप लोग इस तरह से लिखते हैं तो जल्द से जल्द गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड आपको फीचर इमेज इस्तेमाल करना है, ओके। तो यहाँ पे आपको फीचर इमेज का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करके अपना एक इमेज को यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा इमेज है, सिंपली हम इसे, इसके टाइटल को हम कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसे अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड इसका आप टाइटल दें, ठीक है। यहाँ पे आप दे दें, ये सब कैप्शन वगैरह ऐसा आप ज़रूर फिल करें। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा इमेज आ चुका है। अब यहाँ पे आप सेट फीचर इमेज के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके। तो यहाँ पे आपका इमेज आ चुका है। उसके बाद फ्रेंड आपको इस पोस्ट के अंदर भी एक इमेज का इस्तेमाल करना है। चलिए हम यहाँ पे कर लेते हैं बीच में। और हम लोग यहाँ पे एक इमेज का इस्तेमाल करते हैं। सिंपली यहाँ पे हम इंटर कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे प्लस का आइकॉन आप देख रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इमेज यहाँ पे चूज़ भी कर सकते हैं या आप गैलरी के ऊपर भी जा सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे इमेज के ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मीडिया लाइब्रेरी सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद हम इस इमेज को नाम दे देते हैं, okay. Same to same image हम इस्तेमाल करने वाले हैं। यहाँ पे हमने अपना इमेज को अपलोड कर दिया और इसे थोड़ा सा आप बड़ा कर लें, ठीक है। इस तरह से इसे आप बड़ा कर लें। उसके बाद फ्रेंड आपको सब कुछ यहाँ पे चेक चाक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आपको इसका कैटेगरी देना है, ठीक है। कैटेगरी आप कैसे देंगे चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं कैटेगरी का टैब आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हमने पहले से कुछ कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट करके रखा हुआ है, तो मैं आपको बताऊंगा कि कैटेगरी आपको कैसे क्रिएट करना है। अगर आप न्यू कैटेगरी यहाँ पे बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड न्यू कैटेगरी के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ पे कैटेगरी बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम दे देते हैं कंप्यूटर इंफॉर्मेशन, ठीक है। इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप टैग का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। आप जो भी टैग देना चाहते हैं आप यहाँ से दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड हमने दो टैग यहाँ पे दे दिया है। अब यहाँ पे दोस्तों करने को कुछ नहीं है, सिंपली आपको यहाँ पे पब्लिश कर देना है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको लगभग 8-10 पोस्ट यहाँ पे पब्लिश करना है। चलिए हम यहाँ पे व्यू पोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका पोस्ट आपको कुछ इस तरह से यहाँ पे दिख रहा है। तो सिंपली दोस्तों आपको इसी तरह से पोस्ट पब्लिश करना है। अब चलिए हम चलते हैं यहाँ पे होम के ऊपर।
तो हमारा अभी होम पेज यहाँ पे कस्टमाइज नहीं है। जब हम यहाँ पे छः सात पोस्ट पब्लिश कर देंगे तो हम अपने होम पेज को कस्टमाइज करेंगे। ओके, तो चलिए फटाफट सबसे पहले तो हम कुछ पोस्ट यहाँ पे पब्लिश कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे 12 पोस्ट लगभग यहाँ पे पब्लिश कर लिया है। अब चलिए हम लोग अपने होम पेज को कस्टमाइज करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग अपने साइट को एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करके देख लेते हैं कि कुछ कंटेंट वगैरह यहाँ पे आया है या नहीं आया है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारे साइट के ऊपर पोस्ट दिख रहा है। ठीक है, चलिए हम लोग फटाफट अपने होम पेज को कस्टमाइज़ करना स्टार्ट करते हैं। होम पेज को कस्टमाइज़ करने के लिए आपको जाना होगा वर्डप्रेस के डैशबोर्ड के ऊपर। जैसा कि फ्रेंड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हम आ चुके हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे। सिंपली आपको पेज सेक्शन में जाना है और ऑल पेज के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके सामने यहाँ पे चार तरह का पेज देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों हमने पार्ट वन वीडियो में ही हमने आपको बता दिया था कि आपको ये चार पेज को क्रिएट करना है। यहाँ पे दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात है होम पेज। होम पेज को आपको किस तरह से कस्टमाइज़ करना है। जैसा कि हमने आपको अपने साइट के ऊपर दिखाया है कि भाई हमारा जो होम पेज का सेक्शन है बहुत ही सिंपल है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आपको सिंपली मैं यही बताने वाला हूँ कि इस तरह से आप कैसे क्रिएट करेंगे। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड आपको अपने होम पेज को यहाँ पे एडिट करना है। न्यू टैब में चलिए हम यहाँ पे इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पर W P bakery page builder के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे फ्रेंड आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों आपको ऐड एलिमेंट के ऊपर क्लिक करना है और सिंपली यहाँ पे आपको न्यूज़ टाइप कर देना है। ठीक है, न्यूज़ ट्रैकर सिंपली आपको यहाँ पे इसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड आपको इसे बाय डिफ़ॉल्ट सब कुछ छोड़ देना है, सेव चेंज के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे जो प्लस का आइकॉन देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे एक रो लेना है। ठीक है, इसी के ऊपर आपको सारा काम करना है। ओके, यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं प्लस का आइकॉन, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ब्लॉक सर्च करना है। ठीक है, आपको किस तरह का ब्लॉक यहाँ पे रखना है, तो सिंपली दोस्तों हम चाहते हैं इसे रखना। ओके, तो सिंपली हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद ये स्टाइल वन डिफ़ॉल्ट है। ठीक है, अगर आप इसे चेंज वगैरह करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे यहाँ पे सेव चेंज के ऊपर क्लिक कर दें। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये बड़ा ऐसा प्लस का आइकॉन है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे ब्लॉक के ऊपर क्लिक करना है और ब्लॉक 11 आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है।
उसके बाद फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले तो कस्टम टाइटल अगर आप देना चाहते हैं तो ठीक है, टाइटल का यूआरएल वगैरह देना चाहते हैं तो ठीक है। आप यहाँ पे टाइटल टैग यहाँ पे आप क्या देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक। बॉर्डर वगैरह आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, अगर चाहिए तो आप यहाँ पे विथ बॉर्डर कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे इसका कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं या बाय डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए, काफ़ी खूबसूरत लगता है। अब यहाँ पे दोस्तों इंपॉर्टेंट बात यह है कि होम पेज में आप कितना पोस्ट दिखाना चाहते हैं, तो हम चाहते हैं यहाँ पर आठ पोस्ट दिखाना, क्योंकि दोस्तों साइट भी आपको फटाफट यहाँ पे ओपन होना चाहिए, ज़्यादा पोस्ट होगा तो दिक्कत है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि आप अगर इसे ठीक कर लेते हैं तो मॉडिफाई जब भी करोगे आप तो वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मैं आपको यही कहूँगा कि आप इसे छोड़ दें। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको कुछ करने को नहीं है, सिंपली फिल्टर के ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे दोस्तों आपको ऑल कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे लेटेस्ट रहने देंगे। उसके बाद फ्रेंड आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। और ये जो है ऑल रहने दीजिएगा इसे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऑप्टिमाइज अगर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना कोई दिक्कत नहीं है। उस, उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसे नेक्स्ट प्रीव्यू आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे अब कुछ करने को है नहीं, सिंपली आपको इसे सेव चेंज के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे माउस लेके जाना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको जो सेटिंग मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे दोस्तों आपको इसे सेलेक्ट करना है, ठीक है, टू बाई थ्री। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस का आइकॉन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको साइड बार आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं आपको इसे सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड इसे यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली सेव चेंज के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपका होम पेज जो है लगभग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे आप इसे अपडेट कर लें। उसके बाद फ्रेंड आपको अपने साइट के ऊपर एक बार विजिट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं किसी भी तरह का कोई भी काम यहाँ पे अप्लाई नहीं हुआ है। तो उसके लिए दोस्तों मुझे एक सेटिंग यहाँ पे करना ज़रूरी है। सिंपली आपको जाना है सेटिंग के ऊपर और रीडिंग के ऊपर आपको जाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं योर होम पेज डिस्प्ले, आपको स्टैटिक पेज यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे होम, होम पेज में आपको होम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेव चेंज के ऊपर क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं ये सेटिंग हमारा सेव हो चुका है। अब हम लोग इस पेज को यहाँ पे एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका होम पेज जो है कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे अभी कुछ इमेज यहाँ पे नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इस इमेज का भी हम प्रॉब्लम इसी वीडियो में यहाँ पे सॉल्व करेंगे। बहुत इजी वे में हमने आपको बताया कि होम पेज कैसे आपको एडिट करना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख रहे हैं आपका ट्रेंडिंग नाउ यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये पोस्ट है आपका काफ़ी अच्छा खूबसूरत यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे बात रही दोस्तों कि आप लोग मेन्यू कैसे क्रिएट करेंगे। चलिए हम लोग सबसे पहले तो कैटेगरी के बारे में बात कर लेते हैं। कैटेगरी दोस्तों क्रिएट करना बहुत ही ज़रूरी है। आपको यहाँ पे पोस्ट के ऊपर जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको कैटेगरी देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारे पास पहले से कुछ कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग कैटेगरी कैसे क्रिएट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ऐड न्यू कैटेगरी का यहाँ पे आपको कॉलम देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको अपने कैटेगरी का नाम देना है, उसके बाद इस कैटेगरी को किसके अंदर रखना है, ठीक है। अगर आपने पहले से कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट करके रखा होगा तो सिंपली आप किसी को भी यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर नहीं रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ऐड न्यू कैटेगरी के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे फ्रेंड आपके सामने कैटेगरी देखने को मिल जाएगा। चलिए हम यहाँ पे दे देते हैं डेमो आपको बताने के लिए, ठीक है, डेमो। और यहाँ पे ऐड टू कैटेगरी के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। फिलहाल अभी हम इसे यहाँ से डिलीट कर देते हैं। ओके, पोस्ट लिखने के बाद कैटेगरी क्रिएट करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे मेन्यू क्रिएट करना है। ओके, यहाँ पे अपीयरेंस के ऊपर माउस लेके जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको मेन्यू के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे इसका नाम रखते हैं मेन मेन्यू। उसके बाद हम यहाँ पे इसे क्रिएट कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड हम इस कैटेगरी में क्या-क्या दिखाना चाहते हैं, सबसे पहले तो होम पेज हम दिखाएंगे। ओके, उसके बाद हम लोग अपने कैटेगरी के सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे फ्रेंड कुछ कैटेगरी हमारे पास पहले से है, AdSense, computer, computer part, domain, future, internet, technology. इसके ऊपर हम यहाँ पे ऐड टू कैटेगरी के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों सब कैटेगरी कैसे क्रिएट करते हैं वो देख लीजिए। सिंपली दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा आपको ऐसे कर देना है, खसका देना है। ये आपका सब कैटेगरी यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट हो चुका है, ठीक है। तो हमारा कंप्यूटर के अंदर computer parts, info, technology, internet, ठीक है। एक कैटेगरी के अंदर हमारा तीन कैटेगरी और आ चुका है। उसके बाद होम, एडसेंस, डोमेन और फीचर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है मेन्यू सेटिंग में, ठीक है। आप इसे किस मेन्यू में रखना चाहते हैं, तो हम चाहते हैं इसे हेडर में रखना, तो सिंपली हेडर के ऊपर टिक करेंगे, सेव मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे।
अगर आप चाहते हैं इसे फुटर मेन्यू में रखना तो फुटर मेन्यू में भी आप यहाँ पे टिक करके सेव कर सकते हैं। अब हम लोग अपने साइट को एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा मेन्यू भी आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे डोमेन फीचर इसी तरह से आपको यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे कुछ कॉलम यहाँ पे देख रहे हैं खाली है, चलिए इसे भी हम यहाँ पे ठीक ठाक कर लेते हैं। सिंपली अभी हम फिर से यहाँ पे इसे सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद इसे हम यहाँ पे एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं अब पहले से बेहतर लग रहा है, ओके। अब हम लोग यहाँ पर टॉप मेन्यू क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे क्रिएट ए न्यू मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम लोग टॉप मेन्यू यहाँ पे क्रिएट करेंगे। क्रिएट मेन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा मेन्यू क्रिएट हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे सबसे पहले तो होम रखेंगे, फ्रंट पेज है हमारा, अबाउट, कंटेक्ट अस, ठीक है, ऐड टू मेन्यू हम यहाँ पे करेंगे। उसके बाद सिंपली हमको यहाँ पे टॉप मेन्यू, फुटर मेन्यू, ये दोनों मेन्यू के ऊपर हम यहाँ पे सेव चेंज कर देंगे, ठीक है, सेव मेन्यू के ऊपर क्लिक करके। तो यहाँ पे हमारा मेन्यू क्रिएट हो चुका है। अब सिंपली फ्रेंड आपको अपने साइट को एक बार यहाँ पे फिर से विजिट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका साइट कुछ इस तरह का यहाँ पे दिख रहा है, आपका मेनू यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पे आपको टॉप मेन्यू देखने को मिल रहा है और यहाँ पे आपको फुटर मेन्यू भी देखने को मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे कॉपीराइट कैसे लिखेंगे और इस कंटेंट का यहाँ पे आप क्या करेंगे, ये सब चीज़ को कैसे हटाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे दोस्तों आप साइड बार जो देख रहे हैं इसका इस्तेमाल आप कैसे करेंगे, यहाँ पे क्या डालेंगे, ओके। और यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे इमेज आपको नहीं देखने को मिल रहा है, तो चलिए हम इसे भी यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं। इसे आप न्यू टैब में यहाँ पे ओपन करें, अपने वर्डप्रेस को यहाँ पे आप लॉगिन करके रखेंगे पहले से, ओके। उसके बाद आपको यहाँ पे एडिट पोस्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको इस इमेज को यहाँ पर सेव कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे सेव कर लिया आपने। उसके बाद फ्रेंड आपको जाना है यहाँ पे फीचर इमेज आप देख रहे हैं, यहाँ पे फीचर इमेज नहीं लगा हुआ है, इसीलिए इस तरह का प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हुआ है, ओके। तो सिंपली आपको यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इसे सेव कर लेना है। उसके बाद इसे अपडेट कर देना है।
अब हम लोग इस पेज को यहाँ पे रिफ्रेश करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका इमेज भी यहाँ पे दिख रहा है। अब हम लोग इसका साइड बार भी यहाँ पे देख लेते हैं, ओके। तो सिंपली दोस्तों साइड बार देखने के लिए आपको जाना होगा अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे और यहाँ पे अपीयरेंस के ऊपर माउस लेके जाओगे, यहाँ पे विडगेट के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। विजेस के ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप क्या-क्या लगाना चाहते हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हम लोग सोशल काउंटर यहाँ पे लगाने वाले हैं। सिंपली इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ऐड विजेस के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको कस्टम टाइटल अगर आप देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दे सकते हैं। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आप मुझे ज्वाइन करें सोशल मीडिया पर, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसा लिखा हुआ है। तो आपको सिंपली कुछ इसी तरह का यहाँ पे कुछ भी लिख देना है। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे लिख दिए हैं, ठीक है। और इस टाइटल का अगर आप यूआरएल देना चाहते हैं तो यहाँ पे आप उसका यूआरएल यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर इसका जो है आप कलर वगैरह भी आप यहाँ से देख सकते हैं। अब यहाँ पे ट्विटर का आप यहाँ पे आईडी दे सकते हैं, ठीक है, यूट्यूब का आईडी दे सकते हैं, ठीक है, इंस्टाग्राम का भी आप यहाँ पे यूज़र आईडी दे सकते हैं। इसी तरह से जितना भी है आप यहाँ पे दे सकते हैं। फिलहाल अभी हम हैज यहाँ पे डाल देते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे इसे सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद फिर से अभी हम इसे यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो देख रहे हैं आप, आप मुझे ज्वाइन करें यहाँ पे दिख रहा है और ये हमारा सोशल काउंटर भी देखने को मिल रहा है, ओके। अब यहाँ पे अगर आप लोग रिसेंट पोस्ट या कैटेगरी वगैरह भी शो कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पे करा सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड अगर आप लोग रिसेंट पोस्ट यहाँ पे डालना चाहते हैं तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप कितना दिखाना चाहते हैं आप यहाँ पे लिख सकते हैं। इसका आप टाइटल यहाँ पे दे दें पॉपुलर कैटेगरी, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे सेव कर लें और यहाँ पे डन के ऊपर क्लिक कर दें और इसे आप एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करके चेक कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा रिसेंट पोस्ट भी यहाँ पे दिख रहा है। अब हम लोग अपना यहाँ पे लोगो लगाते हैं, ओके। उसके बाद फ्रेंड हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा फूटर को भी कस्टमाइज़ कर लेते हैं, ओके। तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना होगा वर्डप्रेस के डैशबोर्ड के ऊपर। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हम आ चुके हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड के ऊपर और यहाँ पे न्यूज़ मैक आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसके ऊपर माउस लेके जाओगे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थीम पैनल देखने को मिल रहा है, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड आपको सिंपली यहाँ पर कुछ स्टाइल देखने को मिलेगा। हेडर का स्टाइल आप क्या रखना चाहते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट जो रहता है दोस्तों ये काफ़ी अच्छा लगता है, इसे ही आप रहने दें। उसके बाद फ्रेंड आप यहाँ पे टॉप बार पे क्या क्या चाहते हैं आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद कौन सा स्टाइल आप चाहते हैं वो सब यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे।
बाय डिफ़ॉल्ट जो कुछ भी है ये काफ़ी अच्छा लगता है। अब यहाँ पर दोस्तों मेन मेन्यू, ठीक है, मेन मेन्यू में आप क्या-क्या देखना चाहते हैं, क्या-क्या रखना चाहते हैं, सिंपली आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी सब कुछ यहाँ पे सेम रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको लोगो और फेविकॉन आइकॉन जो है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और अपना लोगो यहाँ पे आप अपलोड करेंगे। ओके, तो चलिए हम लोग फटाफट अपना लोगो यहाँ पे अपलोड कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड आप लोग अपने लोगों का यहाँ पे नाम दे दें और इस यूआरएल को यहाँ पे कॉपी कर लें। उसके बाद इंसेट आप कर दें, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप इसे पेस्ट कर दें। रेटिना लोगो में भी आपका यही लोगो रहेगा। अब यहाँ पर दोस्तों फेविकॉन आइकॉन जो है वो आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो फिलहाल अभी हम इसे छोड़ देते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेव सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे इसे एक बार रिफ़्रेश करके देख लें। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे लोगो आ चुका है, ठीक है, और हमारा यहाँ पे भी लोगो आ चुका है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम कोई और लोगो लगाने वाले हैं। अब हम लोग चलेंगे फूटर सेक्शन पे। फूटर के ऊपर क्लिक करेंगे और फूटर में आप क्या रखना चाहते हैं, तो स्टाइल 5 जो है ये काफ़ी अच्छा लगता है, इसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। उसके बाद इसे आप एक बार रिफ़्रेश करके चेक कर लें। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख पा रहे हैं आपका यहाँ पे लोगो आ रहा है। तो यहाँ पे आपको उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है और फूटर इन्फो कंटेंट, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करना है। आप अगर यहाँ पे चाहते हैं फूटर लोगो लगाना तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। चलिए हम लोग फूटर लोगो भी लगाएंगे और साथ में यहाँ पे कुछ कंटेंट बॉक्स आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। कंटेंट बॉक्स में आप अपना कंटेंट लिख दें अपने हिसाब से जो भी लिखना चाहते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने अपना यहाँ पर कुछ कंटेंट यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। उसके बाद अगर आप लोग यहाँ पे अपना ईमेल आईडी लगाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से लगा सकते हैं। फ़िलहाल अभी हम लोग यहाँ पे एक लोगो लगाते हैं, ठीक है। अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे और एक नया लोगो अभी हम यहाँ पे अपलोड करेंगे अपना। अपने लोगों का आप यहाँ पे नाम ज़रूर दें, ठीक है। कैप्शन में भी नाम दें, डिस्क्रिप्शन में भी नाम दें, ठीक है। उसके बाद इस यूआरएल को यहाँ से कॉपी कर लें, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद फ्रेंड सिंपली आपको अपने यूआरएल को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं आपका फूटर लोगो यहाँ पे दिख रहा है। रेटिना लोगो भी आपका सेम होगा। उसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी लगाना है यहाँ पे। चलिए हम लोग अपना ईमेल आईडी भी यहाँ पे डाल देते हैं। सिंपली हम लोग यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल देते हैं। उसके बाद फूटर बैकग्राउंड, आप लोग अपना अगर अलग से कुछ बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, वरना बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है। सब फूटर सेटिंग, इसे भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। कॉपीराइट वगैरह आप यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो सिंपली आप लगा सकते हैं। ओके, तो हम चाहते हैं इसे लगाना। सिंपली अभी हम इसे यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देंगे। और यहाँ पे हम कौन सा मेनू दिखाना चाहते हैं? टॉप मेनू दिखाना चाहते हैं। सिंपली हम सेव सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे और अपने साइट को एक बार यहाँ पे रिफ़्रेश करके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं कि हमारा लोगो यहाँ पे लग चुका है और हमने जो यहाँ पे कंटेंट लिखा था वो भी यहाँ पे दिख रहा है और हमारा ईमेल आईडी भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। और ये जो आप देख रहे हैं, ये कॉपीराइट की जगह में ये आपको दिख रहा है, ओके। होम भी दिख रहा है, अबाउट कंटेक्ट अस। अगर आप इसका बैकग्राउंड वगैरह भी चेंज करना चाहेंगे तो वो भी बहुत ही आसानी के साथ चेंज कर सकते हैं। तो कुछ ही समय के अंदर दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका साइट यहाँ पे रेडी हो चुका है। पोस्ट भी लिख दिया हमने और होम पेज भी हमारा यहाँ पे दिख रहा है। तीसरा सेक्शन आता है हमारा ऐड का, ठीक है। जब आपका एडसेंस अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ से आप लोग ऐड लगा सकते हैं। हेडर में ऐड लगाने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, एडसेंस का कोड लगा देंगे और सेव कर देंगे, ठीक है। इसी तरह से साइड बार वगैरह में भी लगाना चाहते हैं आप लोग तो यहाँ पे आप लोग अपना कोड डाल के सेव कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लेआउट सेटिंग है, ये टेम्पलेट सेटिंग, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। स्मार्ट स्लाइडर, ठीक है, ये सब दोस्तों इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसे आप छोड़ दें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 404 का जो एरर आएगा तो आपका साइट कैसा दिखना चाहिए बाय डिफ़ॉल्ट आप इसे छोड़ दें, किसी भी तरह का छेड़छाड़ ना करें, ठीक है। इसमें दोस्तों आपको कोई भी सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमने होम पेज अपना खुद का क्रिएट किया। उसके अब यहाँ पे दोस्तों कैटेगरी आपको देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि कैटेगरी वो कैटेगरी है जो आपके साइट के ऊपर है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे AdSense, computer, technology, internet, domain, ठीक है, ये जो कैटेगरी है तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये कैसा दिखे, ठीक है, इस तरह का दिखे या सिंपल दिखे, तो यहाँ से आप लोग सेट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है, उसको वैसे ही आप छोड़ दें, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना भी कैटेगरी है सबका यहाँ पे आपको नाम देखने को मिल रहा है। उसके बाद पोस्ट सेटिंग, ओके, तो डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे कुछ इस तरह का दिख रहा है, ठीक है। आप अपना पोस्ट कैसा दिखवाना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। फीचर इमेज, फीचर इमेज आप एनेबल रखेंगे हमेशा। रिलेटेड आर्टिकल ये इंपॉर्टेंट है, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो भी सेटिंग है दोस्तों उसको वैसे ही छोड़ दीजिए, यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी छेड़छाड़ आपको नहीं करना है। उसके बाद आता है यहाँ पे ब्लॉक सेटिंग, ठीक है। अगर आपके साइट के ऊपर ये थंबनेल नहीं दिखे, ओके, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे अगर ब्लॉक, यहाँ पे ब्लॉकेड अगर लिखा हुआ आएगा तो आप यहाँ से इसे अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपको ऑन करना होगा इसे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारे केस में सारा का सारा ऑन है, ठीक है। इसी तरह से आपको यहाँ पे ऑन कर लेना है।
बैकग्राउंड, बैकग्राउंड दोस्तों आपको यहाँ पे अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग अपलोड करते हैं तो आपका साइट जो है ये स्लो हो जाएगा। अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है दोस्तों थीम कलर, इसके ऊपर क्लिक करोगे, हेडर का आप क्या कलर रखना चाहते हैं यहाँ से आप चूज़ कर सकते हैं। जर्नल थीम कलर, यानी थीम के अगल बगल में जो कलर आप देख रहे हैं, इसे अगर आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वरना छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे टॉप मेन्यू कलर, ओके, हमारा मेन्यू का कलर देख रहे हैं आप कुछ इस तरह का है। अगर आप लोग इस तरह से डिज़ाइन करना चाहते हैं तो इसकी मदद से आप लोग कर सकते हैं। जैसे टॉप मेन्यू है आप देख रहे हैं यहाँ पे, अगर आप लोग यहाँ से कुछ कलर वगैरह अगर चूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वो अच्छा होता है, उसको आपको चेंज नहीं करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलता है थीम फॉन्ट, आप अपना फॉन्ट वगैरह भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। कस्टम कलर, अगर आप लोग कस्टम कलर डालना चाहते हैं सीएसएस की मदद से तो आप यहाँ से डाल सकते हैं। एनालिटिक्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसे भी आप इनेबल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे सोशल नेटवर्क देखने को मिल रहा है, ठीक है। सोशल नेटवर्क यहाँ से आप लोग एपीआई कॉन्फ़िगरेशन भी कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल का, और साथ ही साथ यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टा अकाउंट से, ठीक है। इंस्टाग्राम के अकाउंट से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं सोशल नेटवर्क, इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं अपने ब्लॉगर का आईडी डाल सकते हैं, डेली मोशन का आप यहाँ पे आईडी डाल सकते हैं, यूट्यूब का डाल सकते हैं, अपना ईमेल आईडी भी साथ में डाल सकते हैं, अपने फेसबुक का पेज का यूआरएल डाल सकते हैं, ट्विटर का आप आईडी डाल सकते हैं, यूआरएल डाल सकते हैं। इसी तरह से जितना भी सोशल मीडिया आपको मिलता है, ठीक है, आप यहाँ से उसका लिंक डाल सकते हैं। डालने के बाद आप यहाँ पे सेव चेंज के ऊपर क्लिक कर देंगे तो ये भी सेक्शन हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो फाइनली फ्रेंड आज के इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरह से आप लोग इस थीम को कस्टमाइज़ करेंगे, मेनू बार किस तरह से आप लोग क्रिएट करेंगे, अरेंज करेंगे, इसका लोगो वगैरह कैसे आप लगाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस साइट का किस तरह से आपको फुल एसईओ करना है, जिसकी मदद से आप लोगों के साइट के ऊपर, हमारे साइट के ऊपर अच्छा खासा ट्रैफिक, ऑर्गेनिक ट्रैफिक कैसे आएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, अपने दोस्तों के साथ याद से शेयर कर दें। Thank you for watching.